नमस्कार, Drishti IAS के एडिटोरियल एनालिसिस में आज आपका फिर से स्वागत है। आज का संपादकीय Myanmar भारत संबंधों पर बेस्ड है। बहुत महत्वपूर्ण एडिटोरियल्स आज के अखबार में नहीं आए थे, केवल एक ये एडिटोरियल जो Indian Express में आया था, जो कि भारत Myanmar संबंधों की चर्चा करता है और उन, उस चर्चा से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण फॉरेन रिलेशंस पे बात कैसे कैसे की जाती है, किन चीज़ों का ध्यान रखता है, इसकी बात करता है, इसको हम आज डिस्कस करेंगे। केवल एक एडिटोरियल हर्ष वी पंत साहब ने इसको लिखा है। ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन एक एलीट और जानी पहचानी फाउंडेशन है, रिसर्च फाउंडेशन है, उसमें ये शोधार्थी हैं, वहाँ पे ये कार्य करते हैं। बहरहाल शुरू करते हैं, ब्रॉड आउटलाइन समझ लेते हैं, उसके बाद हम इसकी बिंदुवार चर्चा करेंगे। तो ब्रॉडली बात वो कर रहे हैं कि कंटेक्स्ट है कि हर्षवर्धन श्रृंगला साहब जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो Myanmar विजिट पर गए हैं, तो उस चीज़ के कंटेक्स्ट में ये एडिटोरियल लिखा गया है कि नेपीडॉ की जो राह है वो दिल्ली को कैसे कवर करनी चाहिए। ये नई राजधानी का नाम है Myanmar की। Myanmar को पहले बर्मा कहा जाता था, नाम बदल के Myanmar कर लिया गया। पुरानी राजधानी बर्मा की रंगून थी, नई राजधानी बनाई गई नेपीडॉ। तो बहरहाल वो बात करते हैं कि भारत को किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए Myanmar की नई स्थितियों को देखते हुए। क्या है नई स्थितियां, अभी हम आगे चर्चा करेंगे। उसके बाद वो बताते हैं कि Myanmar की समस्याओं का इतिहास क्या रहा है, उन समस्याओं के संदर्भ में भारत को, भारत की क्या समस्याएं हैं, वो कैसे और कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं, वो उनकी बात करते हैं। उसके बाद वो उभरते चीन के खतरे की बात करते हैं, पश्चिम और अमेरिका कैसे इस पूरे रीजन से बाहर जा रहा है, वो इसकी बात करते हैं। और उसके बाद वो कहते हैं, अंत में निष्कर्ष की ओर आते हुए कहते हैं कि किन आधारों को नई दिल्ली को ध्यान में रखना चाहिए जब वो Myanmar के साथ अपने संबंध बनाए। तो ये ब्रॉड आउटलाइन हो गई। पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित है ये विषय। तो हर्ष वी पंत साहब क्या कह रहे हैं? हर्ष वी पंत, पंत साहब कह रहे हैं कि भाई हर्षवर्धन श्रृंगला फॉरेन सेक्रेटरी गए हुए हैं Myanmar में। कोशिश क्या है भारत की कि ऐसे सॉल्यूशंस ईजाद किए जाएं जो Myanmar में इस समय अलग-अलग पार्टीज हैं, उनको दोनों को, उन सभी पार्टीज को ये एक्सेप्टेबल हो। अब आप पूछेंगे कि कौन सी पार्टीज, ऐसी क्या समस्याएं हैं Myanmar में। अभी हम आगे और बात करेंगे उन समस्याओं की, लेकिन Myanmar में तख्ता पलट हुआ था, कू जिसे कहते हैं, सैन्य अधिकारियों ने तख्ता पलट किया और उसके बाद सारी ताकतों को अपने हाथ में ले लिया। इसलिए अब वहाँ की जो सरकार है उसको मिलिट्री जुंटा का रूल कहा जाता है। ये वर्ड जो है इसका मतलब होता है कि सैन्य अधिकारियों का समूह। तो मिलिट्री जुंटा का अधिकार है Myanmar पर, और वहाँ पर बड़े प्रदर्शन होते रहे हैं, Myanmar हमारा पड़ोसी देश भी है तो कई लोग जो Myanmar के सैन्य शासन से इत्तेफाक नहीं रखते थे, उसके विरोधी थे, वो भारत में माइग्रेशन करते हुए आ गए। तो हमारी सीमाएँ मिलती हैं, बल्कि बड़ी पोरस सीमाएँ हैं, लोगों का आना जाना बड़ी आसानी से होता रहता है। सरकारें भी इस पर बहुत ज़्यादा रोक नहीं लगाती हैं। तो इस प्रकार के हमारे संबंध हैं Myanmar के साथ। तो ऐसे में ये EDITORIAL शुरू होता है इस बात के साथ कि हमारे फॉरेन सेक्रेटरी जब इस विजिट पे गए हैं तो कोशिशें हैं कि ऐसी तरीके ईजाद किए जाएं, ऐसी कोश ऐसी तरीके खोजे जाएं कि वो सारे लोग जो अभी सैन्य शासक हैं उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है और वो लोग जो सैन्य शासकों का विरोध कर रहे हैं, जमहूरियत या लोकतंत्र की वापसी की उम्मीद कर रहे हैं, उनको कोई बीच का रास्ता मिल सके और लोकतंत्र की वापसी का रास्ता प्रशस्त हो सके। इसके बाद इस संपादकीय अपनी शुरुआत के आखिर में कहते हैं, ये संपादकीय कहता है कि जो पश्चिम है वो केवल लोकतंत्र के प्रिज्म से, लोकतंत्र के आईने से देखता है Myanmar को। भारत के पास ये लग्जरी नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि भारत बुरा है और पश्चिम अच्छा है, भारत अच्छा है या पश्चिम बुरा है, ऐसा कुछ नहीं है। इसका मतलब केवल ये है कि कई देशों को कई देशों को लेके सुविधाएं मिल जाती हैं। जैसे पश्चिम अपने उन देशों के साथ जिसके उसके बहुत इंपॉर्टेंट सामरिक संबंध हैं, मध्य पूर्व में कुछ ऐसे देश हैं, लेटिन अमेरिका में कुछ ऐसे देश रहे हैं जो उसके लिए सामरिक लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है, तो वहाँ पर वो डिक्टेटरशिप्स का भी सपोर्ट करता है। लेकिन जिन देशों से बहुत मतलब नहीं पड़ता है, सामरिक कोई स्ट्रेटेजिक डिफरेंस नहीं पड़ता है पश्चिम को, तो वहाँ वो लोकतंत्र को एक इम्पॉर्टेंट पिलर के तौर पर मानता है। ये डिप्लोमेसी का एक आप वो कह सकते हैं, नियम कह सकते हैं कि इसी प्रकार से डिप्लोमेसी की जाती है। तो यह संपादकीय आगे बढ़ते हुए कहता है कि भारत के पास ये लग्जरी नहीं है। क्यों ये लग्जरी लग्जरी नहीं है? क्योंकि जो भी वो कारण है उनकी चर्चा हम आगे करेंगे, लेकिन वो कह रहे हैं कि भारत ने भी सारे जो पड़ोसी हैं Myanmar के, उनकी तरह भारत की भी कोशिश यही रही है कि मिलिट्री का जो अथॉरिटेरियनिज्म है, उनकी तानाशाही है, उसको पीछे ढकेला जाए और लोकतंत्र की वापसी का रास्ता रास्ता प्रशस्त किया जाए। उसके बाद हम कह रहे थे कि हम आपको बताएंगे कि कारण क्या है कि वहाँ पर समस्याएं आई हुई हैं। समस्याएं ये आई हुई हैं कि फरवरी में वहाँ की मिलिट्री ने एक कू किया, कू यानी तख्ता पलट किया, सैन्य तख्ता पलट किया, और वहाँ की जो पॉपुलर नेत्री थी आंग सान सू की, उनको गिरफ्तार कर लिया, कैद में डाल लिया। और जो उनकी पार्टी है नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी, इसके भी सारे बड़े नेताओं को कैद में डाल दिया गया, जेल में डाल दिया गया। भारत ने शुरुआत से ही कहा कि Myanmar ने पिछले कई दशकों में लोकतंत्र की तरफ जो अपने धीमे धीमे कदम बढ़ाए थे, भारत चाहता है कि वो कदम बढ़ते रहें, उन प्रोसेसेस को खतरा ना हो, ऐसी कोशिश हो।
इसके अलावा आंग सान सूकी को हाल ही में पहले चार साल की सज़ा सुनाई गई, बाद में उस सज़ा को कम करके दो साल की सज़ा कर दिया गया। किन बातों पर सज़ा सुनाई गई? कहा गया कि उन्होंने देश में सैन्य शासन जो बना है इसके खिलाफ विद्रोह पैदा करने की कोशिश की और कोविड गाइडलाइंस को तोड़ने की कोशिश की, तो इस आधार पर उनको दो साल की कैद दी गई। तब भी दिल्ली ने कहा कि भारत ने, देखिए ये डिप्लोमेटिक भाषा है, क्या कहा भारत ने? Deep concern over any development that undermine these democratic processes. Bharat ने अपनी गहरी चिंता व्यक्त की। ये गहरी चिंता ही डिप्लोमेटिक भाषा में विरोध माना जाता है। तो ऐसे में इसके बाद ये संपादकीय कहता है कि भारत ने ये भी कहा अपने मैसेज में कि हमें ऐसे कदम उठाने होंगे, सारे के स्टेक होल्डर्स को मिलके ऐसे कदम उठाने होंगे कि जो डायलॉग की प्रक्रिया है वो उन दोनों के बीच शुरू हो सके। यानी एक साइड जो नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी है, आंग सान सूकी हैं और उनके सपोर्टर्स हैं, दूसरी तरफ जो सैन्य शासक हैं उन दोनों के और उनके साथ उनकी आर्मी है, उन दोनों के बीच डायलॉग की प्रक्रिया, बातचीत की प्रक्रिया आगे बढ़ सके। इसके बाद इस संपादकीय एक अहम बिंदु पर आता है। संपादकीय कहता है कि भारत के लिए जो चैलेंजेस हैं जो Myanmar से जुड़े हुए हैं वो इस आधार पर तय नहीं होते हैं, हल्के या भारी नहीं हो जाते हैं कि वहाँ पर शासन कौन कर रहा है, किस प्रकार के चैलेंजेस हैं। Myanmar के साथ हमारा बॉर्डर जो है वो पोरस है। Myanmar के साथ लोगों का आना जाना उन गांवों में, उन बॉर्डरिंग एरियाज में बहुत आसान है। तो ऐसे में तस्करी की समस्या एक बड़ी समस्या है, खास तौर पे ड्रग्स की तस्करी के लिए भी वो इलाके जाने जाते हैं। इसके अलावा भारत की जो आंतरिक सुरक्षा है, इंटरनल सिक्योरिटी है, उसके लिए भी ये जो बॉर्डर है ये बड़ा खतरनाक माना जाता है, क्योंकि जो अलगाववादी गुट हैं वो बहुत आसानी से इधर से उधर आ जा सकते हैं। इसी का जिक्र करते हुए संपादकीय कहता है कि ऐसे में S A C, state administration council, ये वो मिलिट्री जुंटा का आप वो कह सकते हैं काउंसिल है जिसमें सारे शीर्ष मिलिट्री रूलर्स हैं, मिलिट्री रूलिंग पार्टी के सदस्य जिसमें शामिल हैं, उसके साथ बातचीत करना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि इंटरनल सिक्योरिटी का मामला फिर से उठता है जब हमने देखा कि पिछले ही महीने आसाम असम राइफल्स के जो कॉन्वॉय जा रहा था उस पर हमला हुआ और वो हमला Myanmar बॉर्डर के बहुत नज़दीक हुआ। मणिपुर में हुआ वो हमला Myanmar बॉर्डर के बहुत नज़दीक था और ये इस बात का रिमाइंडर था कि हमें अपनी बॉर्डर्स पर निगहबानी बना के रखनी है, चाक चौबंद करनी है। तो ऐसी सब चीज़ों के लिए ही ये संपादकीय यहाँ पर आकर कह रहा है कि जो भारत के लिए समस्याएं हैं वो इस आधार पर बदल नहीं जाती कि वहाँ पर लोकतांत्रिक शासन है या सैन्य शासन है। भारत को जो अपने हित साधने हैं वो साधने ही पड़ेंगे। लेकिन बात केवल इतनी नहीं है, बात इसके साथ ये भी है।
कि चीन उस सीमा का उपयोग करके भारत के नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्वी राज्यों में डिस्टर्बेंसेस को बढ़ा सकता है, खास तौर पे जब जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, जो चीन भारत का बॉर्डर है, वहाँ पर पहले से ही बहुत सारी समस्याएँ हैं, दोनों देशों की सेनाएँ कई बार आमने सामने आ चुकी हैं। इसके बाद इसके बाद इस संपादकीय आगे बढ़ते हुए कहता है कि एक और बात जिसका भारत को ध्यान रखना है, क्योंकि ये बॉर्डर बॉर्डर बहुत पोरस है और जो कोविड के कारण सभी देशों में आ, समस्याएँ आई हैं, गरीब देशों में वो समस्याएँ ज़्यादा आई हैं, म्यांमार ने उन समस्याओं का दंश ज़्यादा भोगा है। तो ऐसे में बहुत आ, संभावना है कि भारत के पोरस बॉर्डर से म्यांमार के रास्ते, म्यांमार से बहुत सारे लोग भारत में आए, तो ये हर तरीके से भारत के लिए लूज लूज सिचुएशन होगी। लूज लूज सिचुएशन को, क्योंकि एक तो वहाँ पर पहले से ही अशांति है म्यांमार के अंदर, तो एक प्रकार से पॉलिटिकल रिलेशंस भारत के ख़राब हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग भारत में पनाह मांगते रहे हैं, कुछ लोगों ने पनाह पाई भी है, लेकिन इससे जो बातचीत का माहौल है वो ख़राब हो सकता है, ऐसा है संपादकीय कहता है। दूसरा, इसी पोरस बॉर्डर के माध्यम से बहुत सारे ऐसे तत्व भारत में आ सकते हैं जो भारत के सीमावर्ती राज्यों की शांति के लिए एक खतरा हो सकते हैं, तो इसका भी भारत को ध्यान रखना है। इसके बाद ये संपादकीय आगे बढ़ते हुए कहता है कि देखिए, म्यांमार म्यांमार के पड़ोसी देशों में भारत इकलौती बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री है, तो ऐसे में भारत को बिल्कुल इंसिस्ट करना चाहिए कि म्यांमार में डेमोक्रेसी की तरफ ट्रांजिशन हो, लोकतंत्र की तरफ उनके कदम बढ़ें। लेकिन साथ में भारत को यह भी मालूम होना चाहिए कि म्यांमार ने कभी भी अंतर्राष्ट्रीय प्रेशर्स का ध्यान नहीं रखा। ये बात इस संपादकीय क्यों कह रहा है? क्योंकि म्यांमार में इससे पहले भी बीच में कुछ साल जो मिला जुला लोकतंत्र रहा, इससे पहले भी दशकों लंबा एक सैन्य शासन चला था। तो उस समय का अनुभव भी ये बताता है कि म्यांमार को अंतर्राष्ट्रीय प्रेशर से कोई खास फर्क नहीं पड़ता। फर्क किस बात से पड़ेगा कि जो म्यांमार की सेना है, म्यांमार की आर्मी है, उसका रवैया क्या रहता है। उसके लिए क्या ज़रूरी है कि उनकी आर्मी के साथ एक एक्टिव एंगेजमेंट करके रखा जाए। भले ही आप लगातार इस एक्टिव एंगेजमेंट में ये बात करते रहें कि जमहूरियत के लिए जो कदम उठाने ज़रूरी हैं, लोकतंत्र के लिए जो कदम उठाए जाने ज़रूरी हैं, वो उठाए जाने चाहिए। इसके अलावा भारत को उनकी सेना के साथ इसलिए भी संबंध स्थापित करने चाहिए क्योंकि यही इकलौता तरीका है कि सेना को भी एक स्टेक होल्डर में बदला जाए जो बातचीत का हिस्सा है और उस बातचीत के रास्ते ही आगे के समाधान खुल सकते हैं। क्योंकि अगर सेना को मार्जिनलाइज किया गया, सेना को दरकिनार करके किसी और तरीके से कोशिश की गई Myanmar में लोकतंत्र लाने की, तो इससे केवल एक दो चीज़ें होंगी। एक कि वहाँ का सेना की पकड़ बहुत मजबूत है अभी के लिए, और दूसरी वहाँ की जो अभी की सत्ता है जो सेना के हाथ में है वो चीन की तरफ जाने लगेगी। बल्कि ये संपादकीय आगे कहता है कि जब से तख्ता पलट हुआ है, Myanmar के ऊपर चीन का जो आर्थिक घेराबंदी है, आर्थिक दबाव है, आर्थिक कब्जा है, वो बढ़ता ही गया है, खासतौर पे चीन Myanmar इकोनॉमिक कॉरिडोर के द्वारा। चीन Myanmar इकोनॉमिक कॉरिडोर चीन के ही बॉर्डर रोड इनिशिएटिव BRI का हिस्सा है, जिस कई देशों में इस प्रकार के प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं। हम जानते हैं पाकिस्तान में भी है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। इस तरह के सत्तर के आसपास देशों में चीन इस तरह के प्रोजेक्ट चला रहा है। तो वो घेराबंदी Myanmar में भी हो चुकी है। तो ऐसे में सेना को पूरी तरह से Myanmar के Myanmar की सेना को पूरी तरह से चीन के हाथों में नहीं सौंपना चाहिए। इसके बाद ही संपादकीय कहता है कि वेस्ट जो है, पश्चिम जो है, वो दो हथियार अपनाता है। पहला अपनाता क्या है हथियार कि वो कंडेम करता है, निंदा करता है जो तख्ता पलट हुआ, लोकतंत्र की हत्या हुई। इसके अलावा वो इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाता है। Myanmar को दोनों से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो वेस्ट के रिटोरिक, वेस्ट की बातों को नज़रअंदाज करना सीख चुका है। और दूसरी बात, इकोनॉमिक सैंक्शंस का फ़र्क इसलिए नहीं पड़ता कि जैसे जैसे इकोनॉमिक सैंक्शंस यूरोप की मजबूत होती जाती हैं, वेस्ट की मजबूत होती जाती हैं, दूसरी तरफ से चाइना की इकोनॉमिक ग्रिप Myanmar पर बढ़ती जाती है, क्योंकि चाइना ज़्यादा इकोनॉमिक हेल्प प्रोवाइड करने की स्थिति में होता है। तो ऐसे में कोशिश करनी चाहिए कि मिलिट्री जुंटा जो है उसको कंस्ट्रक्टिव मैनर में एंगेज किया जाए। उसके बाद ये संपादकीय आशा की किरण दिखाते हुए कहता है, उदाहरण के तौर पे जो रवैया जापान, साउथ कोरिया और दूसरे आसियान देशों ने, क्योंकि Myanmar आसियान देशों का भी मेंबर है, आसियान देश हम जानते हैं दस देशों का समूह है, एशिया पैसिफिक रीजन में है, तो उन देशों ने, जापान, साउथ कोरिया और ज़्यादातर आसियान देशों ने कहा है कि हम मिलिट्री जुंटा से बातचीत करते रहेंगे, वो इस प्रोसेस में कहीं आगे बढ़ चुके हैं। इसके अलावा कंबोडिया, जो कि फिर से आसियान के दस देशों में से एक देश है, उसके प्रधानमंत्री जो कि आसियान के आने वाले चेयर बनेंगे अभी, वो भी अगले महीने Myanmar जाने वाले हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि जो Myanmar के अपने खुद के पड़ोसी देश हैं वो उनकी आर्मी के साथ एंगेजमेंट बढ़ा रहे हैं। साथ में ये सभी देश ये भी कह रहे हैं कि वहाँ पे लोकतंत्र का आना बहुत आवश्यक है। तो उसके बाद ये संपादकीय अंत की तरफ बढ़ता है और केवल ये सबसे महत्वपूर्ण बिंदुओं के लिए भी इस संपादकीय का चयन किया गया। ये क्या कहते हैं ये बिंदु कि इससे जाने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि कंक्लूजन में संपादकीय कहता है कि बहुत ज़रूरी है कि नई दिल्ली Myanmar में अपनी खुद की ट्रेजेक्ट्री बनाए, ना तो वो पश्चिम पे डिपेंडेंट रहे कि अगर पश्चिम विरोध कर रहा है तो हम भी विरोध करें, अगर वो समर्थन कर रहा है तो हम भी समर्थन करें। भारत के अपने सिद्ध हित हैं और उन हितों को साधने के लिए जो आवश्यकता है वो करनी पड़ेगी।
इसके अलावा अंतिम बात जो इस संपादकीय कहता है, वो कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में ब्लैक और वाइट नहीं होता, अच्छे और बुरे की स्पष्ट परिभाषा नहीं होती। लोग अमूमन इस भाषा में बात करते हैं कि अमुक देश हमारा दुश्मन है, अमुक देश हमारा दोस्त है। इस तरह की भाषा इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की भाषा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वहाँ पे बाइनरी एग्जिस्ट नहीं करते। जो आपके सबसे कटु दुश्मन भी हैं उनसे भी आपका कुछ बातों पर साझा व्यवहार होगा, और जो आपके सबसे अच्छे दोस्त भी हैं, जिनको आप दोस्त कहते हैं, उनके साथ भी आपके बिल्कुल कटु संबंध होंगे कुछ मुद्दों पर। तो ये संपादकीय अंत में क्या कहता है कि भारत की सिक्योरिटी की जो ज़रूरतें हैं, आंतरिक सुरक्षा की जो ज़रूरतें हैं, और जिस प्रकार के नेबरहुड में भारत है, जहां पाकिस्तान से उसके संबंध अस्थिर हैं, जहां चीन से समस्याएं हैं, ऐसे ऐसे नेबरहुड में ये बहुत ज़रूरी है कि भारत Myanmar के साथ एक नुएंस्ड पोजीशन बना के रखे। नुएंस्ड पोजीशन यानी जिसमें बहुत तहें हों, यानी एक आप एंगेजमेंट भी बना के रखें, दूसरा आप प्रेशर भी बना के रखें कि लोकतंत्र की बहाली करनी है, आप उन लोगों से चैनल भी खोल के रखें जो दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं। इस प्रकार की चीज़ों का ध्यान रखें और दिल्ली को अपने प्रैग्मेटिज्म को नहीं भूलना चाहिए। एक और वर्ड इस्तेमाल किया जाता है रियल पॉलिटिक, की जो जो राजनीति की प्रैक्टिकल मांगे हैं, जो राजनीति की प्रैक्टिकल डिमांड्स हैं, उनको नहीं भूलना चाहिए किसी भी आइडियलिज्म के पीछे, ऐसा ही संपादकीय कहता है। तो इसी के साथ हम आज के संपादकीय के अंत पे आते हैं और कोई बहुत महत्वपूर्ण संपादकीय पूरा नहीं था। कल हम फिर से वापस लौटेंगे महत्वपूर्ण संपादकियों के साथ देश के अखबारों के। तब तक के लिए नमस्कार।